Hello student, welcome to my channel my NCERT and Engineering Classes. Today we are studying a new chapter of class 7, chapter number 10, practical geometry. Practical geometry geometry में हम अलग अलग शेप्स बनाते हैं, बट इन योर सिलेबस में आपको सिर्फ कंस्ट्रक्शन ऑफ ट्राइंगल्स है, ट्राइंगल को कंस्ट्रक्ट करना। अब ट्राइंगल को आप कैसे कंस्ट्रक्ट करोगे, जैसे कि आपके पास तीन साइड दी हुई है, A B, A B C आपका एक ट्राइंगल है, ठीक है। आपको तीन साइड दी हुई है, ए बी सी, ये आपका एक ट्राइंगल हो गया, ए बी और सी, ठीक है, ये आपका ट्राइंगल हो गया। अब उसको आपने अलग अलग साइड दी हुई है, six centimetre, two centimetre and eight centimetre and that is ten centimetre. अब हाउ वी कैन कंस्ट्रक्ट, इस ट्राइंगल को आप कंस्ट्रक्शन से कैसे बनाओगे, तो by the help of ruler, scale आपको चाहिए, डिवाइडर आपको चाहिए, डी आपको चाहिए जिससे आप एंगल मेजरमेंट कर सकते हो, राउंडर चाहिए जिससे आप आर्क लगा सकते हो, ठीक है। राउंडर क्या होता है, वो जो आता है ना ज्योमेट्री बॉक्स में, एक तरफ कोन और एक तरफ पेंसिल फंसाने का, उसको बोलते हैं राउंडर, डिवाइडर भी बोलते हैं उसको। डी मतलब जिससे आप एंगल मेजर कर सकते हो। तो हम ये वाले ट्रायंगल को कैसे हम करेंगे कंस्ट्रक्शन, सबसे पहले तो आप उसका बेस बना लेना, मतलब ट्रायंगल किस पे खड़ा हुआ है, टेन सेंटीमीटर पे खड़ा हुआ है, तो टेन सेंटीमीटर का आप बना लेना, ठीक है, टेन सेंटीमीटर। अब टेन सेंटीमीटर का नेमिंग क्या दिया हुआ है, बी और सी, तो बी और सी। अब बी से बना लो चाहे सी से बना लो, बी से कितना जा रहा है ए तक, सिक्स सेंटीमीटर। तो आपका जो कंपास है, कंपास जो रहता है राउंडर, वो राउंडर आप एक पेंसिल यहाँ पे रखना, ठीक है, कोना यहाँ पे रखना, पेंसिल से यहाँ पे कितना लेना, सिक्स सेंटीमीटर। आप सबसे पहले उसको मेजर कर लेना। सपोज ये आपका राउंडर का नोक है और ये आपकी पेंसिल है, ये सिक्स सेंटीमीटर हो रहा है, तो नोक यहाँ रखना और पेंसिल पे आर्क रख के इसे कट कर देना। अब यहाँ और यहाँ की आपकी लंबाई कितनी होनी चाहिए, सिक्स सेंटीमीटर होनी चाहिए। ऐसे ही सी पे रखना और सी से ए तक का कितना है, एट सेंटीमीटर है, तो राउंडर आप यहाँ पे रखना और एट सेंटीमीटर की ऐसी आर्क काट देना, ठीक है। जहाँ पे पॉइंट मीट करेगा उसको यहाँ से ऐसे एक्सटेंड कर देना, आगे कर देना, तो ये आपका हो जाएगा, ऐसे कंस्ट्रक्शन हो जाएगा। अब कंस्ट्रक्शन का ट्रायंगल के रूल्स चार होते हैं, एस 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 मतलब side side side, S A S side angle side, A S A angle side angle, और last one is R H S, जो इसमें हम राइट हैंडेड बोलते हैं उसको, क्योंकि वहाँ पे नाइन्टी डिग्री का लगता है रूल, राइट एंगल ट्रायंगल वाला। अब हम एक एक करके देखते जाएंगे। फर्स्ट केस क्या है हमारा, S S S. First case है हमारा S S S. S S S मतलब साइड साइड साइड। ट्रायंगल में कितनी साइड दी रहेगी, तीनों साइड आपको गिवन रहेगी। आपका ट्रायंगल है ए बी सी या पी क्यू आर, ठीक है, पी क्यू आर, उसमें तीनों साइड दी हुई रहेंगी। क्यों? क्योंकि साइड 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 वहाँ की प्रॉपर्टी है। Five centimetre, six centimetre and seven centimetre, ठीक है। अब आप इसको कैसे बनाओगे, साइड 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 का मैंने बता ही दिया है। बेस बना लेना पहले, क्यू आर, क्यू आर आपका क्या हो गया, बेस कितना है सेवन सेंटीमीटर, ये आपको प्रॉपर मेजरमेंट से बनाना है। अब क्यू से पी तक कितना है फाइव सेंटीमीटर, तो स्केल और डी को आप इतना खोलना कि वो फाइव सेंटीमीटर हो जाए। तो जैसे कि ये फाइव सेंटीमीटर हो गया, एक आर के यहाँ, फिर आर से पी तक का कितना है सिक्स, तो एक आर के यहाँ, फिर ये जो ज्वाइन यहाँ से मीट हो रही है, आर्क इंटरसेक्टर हो रही है, वो ज्वाइनिंग पॉइंट को आप मिला देना, तो ये क्या हो जाएगा, साइड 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 की प्रॉपर्टी हो जाएगी। अब नेक्स्ट है आपका एस ए एस, मतलब side angle side. Side angle side में क्या होगा आपको, साइड एंगल साइड वाली प्रॉपर्टी में आप देखिएगा कि आपको दो साइड दी होंगी और एक एंगल दिया रहेगा। तो ये आपका ट्रायंगल है, दो यहाँ पर साइड दी हुई है फाइव सेंटीमीटर फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, एक ये साइड दी हुई है फाइव सेंटीमीटर या टेन सेंटीमीटर फिफ्टीन सेंटीमीटर, जो भी दे के रखे हो। एक एंगल दिया हुआ है, यहाँ पे कितना दिया है सिक्सटी डिग्री, कोई सा भी एंगल दे सकते हैं, ये वाला ये वाला। अब आपने फाइव सेंटीमीटर खींच ली, ठीक है। अब सिक्सटी डिग्री आप कैसे बनाओगे, सिक्सटी डिग्री आपके अभी कोर्स में डायरेक्ट दिया हुआ है डी से, तो आप डी से लेना। आपको कंस्ट्रक्शन आपको class एट्थ में सिखाया जाएगा कि बिना डी के आप कैसे बनाओगे, तो आप डी लेना, ये आपका डी, ठीक है। ऐसा रखना कि ये लाइन के बिल्कुल पैरेलल आए, मतलब एकदम को एकदम दिखे वो उस पर, लाइन पे लिख लिया। अब सिक्सटी डिग्री किधर बनेगा, इधर तो बनेगा नहीं, तो आप यहाँ बना लेना, ये आपका सिक्सटी डिग्री बन गया, ठीक है। अब सिक्सटी डिग्री बन गया आपको, आपको जो फाइव सेंटीमीटर है ये वाली और ये वाली लाइन को क्या कर दोगे, मीट कर दोगे, तो वो आपका ऐसे ऐसे हो गया। अब एंगल साइड है, एंगल भी सिमिलर है, वहाँ पे आपको दो एंगल्स दिए रहेंगे और एक साइड दी होगी। लास्ट है आपका R H S, R H S मैं आपको बता देती हूँ, टू साइड की वन दी होगी ये, एक तो, एक तो देखो ये सिक्स सेंटीमीटर दी हुई होगी और कुछ भी नाइन सेंटीमीटर, और तीसरी जो साइड से वो क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी, बेस से टिकी हुई ऐसी, तो वो क्या हो गया आपका नाइन्टी डिग्री का हो गया, मतलब आपका एक एंगल नाइन्टी डिग्री तो दिया ही होगा रहेगा in case of R H S property, R H S criteria का। Okay student, now introduction part is completed. If you have any query and doubt, please write down in comment box. Like and subscribe my channel. Thank you.